नमस्कार दोस्तों, NR study e learning platform पर आपका स्वागत है। पहले तो आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और साथ ही बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं। दोस्तों NR study e learning channel को सब्सक्राइब करें और साथ ही नीचे आपको एक NR study NCERT channel मिल जाएगा, उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ पर आपको अलग से कंटेंट देने वाले हैं जिसमें एनसीईआरटी बेस होगा पूरा का पूरा, जैसे सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ इनकी सारे नोट्स वहाँ पर उपलब्ध करा दिए जाएंगे। अब बाकी आप देख सकते हैं वहाँ पर सिक्स क्लास के नोट्स वहाँ पर उपलब्ध है। और अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो जल्दी से आप पेज को फॉलो कर लीजिएगा और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आज की ये क्लास धमाकेदार होने वाली है। दोस्तों बहुत ही अच्छी बात है कि आप हमारा आपका जो साथ मिल रहा है बहुत ही अच्छा साथ मिल रहा है और ऐसे ही साथ बनाए रखें, क्योंकि आज ये थर्टी थ्री क्लास है, लगभग तैंतीसवीं क्लास है और लगभग बत्तीस क्लासें हमारी हो चुकी है और वो भी शानदार क्लास रही। और आप ये सारी क्लासें अटेंड करें, क्योंकि आप मान के चलिए इनमें से आपको मैं पूरा हंड्रेड परसेंट तो नहीं कह सकता, क्योंकि पूरी गारंटी तो कोई नहीं ले सकता है, तो मैं लगभग ये कह सकता हूँ कि नाइन्टी से अबव वहाँ आपको मिल जाएंगे, क्योंकि क्वेश्चन ही ऐसे बनाए हुए आपको लग जाएगा कि वास्तव में इंपॉर्टेंट है। चलो दोस्तों जल्दी से जुड़ जाइएगा। बस आपसे एक निवेदन है, एक छोटा सा निवेदन है, मैं मानता हूँ आप ज़रूर करेंगे, बस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो चलो दोस्तों हर बार की तरह हम टॉपर्स के नाम लेते हैं, तो हमने जितनी ज़्यादा संख्या हो रही है उसके हिसाब से हमने टेन टॉपर्स कर दिए। पहले हम पाँच टॉपर्स के नाम लेते थे, इस बार हमने टेन टॉपर्स के नाम कर दिए। चलो तो मैं टेन टॉपर्स के नाम लेने वाला हूं, तो जल्दी से आप दोस्तों एक निवेदन है छोटा सा, बस शेयर करते रहे, बिल्कुल शेयर करते रहे, शेयर करते रहे। राम राम, बिल्कुल जय श्री कृष्णा, बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो बता देते हैं, नाम बता देते हैं आपको। देखो पहले स्थान पर रहे हैं आपके विकास खंडेलवाल, तो विकास जी को बहुत बहुत बधाई हो। वो जो इन्होंने आंसर दिए लगभग काफ़ी सही आंसर थे और सबसे तेज इनके आंसर थे। और दूसरे स्थान पर हैं आपके मनीष कुमार रेगर, तो मनीष जी को भी बहुत बहुत बधाई हो, इनके भी आंसर अच्छे थे और काफ़ी इन्होंने सही आंसर दिए और इनके भी तेज़ थे। और तीसरे स्थान पर रही अंजलि चौधरी, तो अंजलि जी को भी बहुत बहुत बधाई हो, क्योंकि ये लगभग तीसरी बार आ चुके हैं और तीसरी बार इन्होंने अपना स्थान प्राप्त किया। अच्छी बात है कि इन्होंने भी काफ़ी आंसर सही दिए। और आगे चलते हैं, देखो शिवराज, एक है आपके शिवराज सिंह, तो शिवराज सिंह जी भी आ चुके हैं, दो बार, दो तीन बार आ चुके हैं, तो ये रहे हैं चौथे स्थान पर। शिवराज जी को भी बहुत बहुत बधाई हो। और हमारे जो टॉप और लिस्ट में है पाँचवें नंबर पर दीपिका प्रजापत, ये तो लगभग कोई ना कोई स्थान रखती हैं, क्योंकि इनकी जो लगन है वास्तव में काबिल तारीफ है। तो दीपिका दीपिका जी को भी बहुत बहुत बधाई हो, स्वागत है आपका, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है।
और देखो अगले छठे स्थान पर हैं प्रकाश कुमार गोयल। देखो प्रकाश कुमार गोयल जी आपको बहुत बहुत बधाई हो, आपका भी अच्छा प्रदर्शन रहा, बहुत ही बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है। और सातवें स्थान पर है आकाश सैनी, तो आकाश जी को बहुत बहुत बधाई हो सातवें स्थान पर। और आठवें स्थान पर है नंद किशोर सामरिया। देखो नंद किशोर सामरिया रहे हैं आठवें स्थान पर। और नौवें स्थान पर है अनिष्का मीणा। अनिष्का मीणा भी लगभग दो तीन बार आ चुकी है। बिल्कुल अनिष्का जी बहुत बहुत बधाई हो आपको, बिल्कुल बिल्कुल। और दसवें स्थान पर है सरदार सिंह, तो सरदार सिंह जी को भी बहुत बहुत बधाई हो। यह भी डेली क्लास देखते हैं, तारीफ करनी पड़ेगी, काबिल तारीफ है। ये सभी डेली क्लास अटेंड करते हैं और अपना कोई ना कोई स्थान रखते हैं। यही लगन होनी चाहिए एग्जाम में भी। चलो हर बार की तरह हम मोटिवेशन शुरू करते हैं। बिल्कुल स्वागत है आपका, बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही आप अपना प्यार बनाए रखें। बिल्कुल हमारी कोशिश रहेगी कि हम ज्योग्राफी जो ज्योग्राफी शुरू होने वाली है राजस्थान की, ये जल्दी क्वेश्चन करके हम ज्योग्राफी शुरू करेंगे, जिसके 2000 क्वेश्चन हम अटेंड करेंगे ना। चलो एक अच्छा सा मोटिवेशन ले लेते हैं, क्यों ले ले। देखो होके मायूस ना यूं शाम की तरह ढलते रहिए, होके मायूस ना यूं शाम की तरह ढलते रहिए, जिंदगी एक भोर है, जिंदगी एक भोर है, अरे सूरज की तरह निकलते रहिए। ठहरोगे एक पाँव पर तो, अगर ठहरोगे एक पाँव पर तो थक जाओगे, अरे धीरे धीरे ही सही मगर राह पे चलते रहिए। बिल्कुल किसी ने सच कहा है कि अगर आप छोटी भी मेहनत करते हैं तो वो रेगुलर रखें, क्योंकि अचानक अगर हम चलते हैं कि हम दो दिन में कामयाबी पा लें तो ये कभी नहीं हो सकता है। हमें कभी कभार निराशा प्राप्त हो जाती है कि हम इतनी मेहनत कर रहे हैं, लग नहीं रहे हैं, हमारा परिणाम क्या होगा। तो दोस्तों हमेशा ज़िंदगी में ध्यान रखना, अपना फील्ड चेंज मत करो, क्योंकि फील्ड चेंज करते ही आप शुरू से वापस उस पर मेहनत करने लग जाते हो। मैंने ऐसा कई बार देखा है जो पढ़ाई के बाद फील्ड चेंज करके दूसरे फील्ड में चले जाते हैं, इसका घाटा उन्हें ही है। आप चलते रहे, ज़रूरी नहीं है कि सफलता आपको जल्दी मिल जाएगी, पर आप चलते रहे, राह पर चलते रहे, सफलता एक दिन ज़रूर आपको मिल जाएगी। तो इसी मोटिवेशन के साथ हम चलते हैं। बिल्कुल बिल्कुल पेज को फॉलो कर लीजिएगा, हाँ शेयर कर दीजिएगा, बिल्कुल बिल्कुल शेयर कर दीजिएगा। स्वागत है, स्वागत है, बिल्कुल, जय श्री कृष्णा। चलो दोस्तों, तो इसी के साथ एक प्यारा सा क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। दोस्तों एक निवेदन करना चाहूँगा, अगर आपको कहीं क्वेश्चन में लगे कि सर हमको यहाँ पर कंफ्यूजन है तो आप कमेंट करके बेफिक्र होकर बता दीजिएगा, बिल्कुल ठीक है। चलो क्वेश्चन है आपका, रोलो वापरियो गीत में वर्णन किया गया है। आपको बताना है कि रोलो वापरियो एक गीत है, ये राजस्थान के एमसीक्यू चल रही है टॉप 1500, तो रोलो वापरियो गीत में किसका वर्णन किया गया है ये आपको बताना। तो दोस्तों पहला ऑप्शन है यहाँ पर अंग्रेजों की फूट डालो राज करो नीति का, या अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का, या डूंगर जी जवाहर जी की वीरता का, डूंगर जी जवाहर जी जो कि आपके सीकर से संबंधित है। और ऑप्शन डी है लोटिया जाट एवं करणिया मीणा का, है ना। तो यहाँ पे देखो चार ऑप्शन है, क्वेश्चन सभी अच्छे आएंगे, आप बेफिक्र होकर रहे क्योंकि आप NR STUDY पर पढ़ रहे हैं तो कुछ अच्छा ही पढ़ रहे हैं। अगर कहीं पर आपको लगे कन्फ्यूज़न तो आप कमेंट करके बेफिक्र होकर बताइएगा, आपके कन्फ्यूज़न का सॉल्यूशन किया जाएगा। बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है। चलो आपको उत्तर बता देते हैं। पिछली क्लास में कुछ कमेंट थे कि सर थोड़ा जल्दी बताया करें, तो बिल्कुल हम जल्दी बताएंगे। बिल्कुल ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। देखिएगा, अंग्रेजों की फूट डालो राज करो की नीति का वर्णन किया गया है रोलो वापरियो गीत में, और ये क्वेश्चन पूछा भी गया है और काफ़ी एग्जाम में ये देखने को मिला है। तो बिल्कुल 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 आपका जवाब बिल्कुल करेक्ट है। बिल्कुल स्वागत है आपका, स्वागत है। बिल्कुल ऐसे ही अपना साथ बनाए रखें। चलो तो एक अच्छा सा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, तो जल्दी से बता दीजिएगा क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। देखिएगा क्वेश्चन है जसमा ओडण जलाल बुबाना, जसमा ओडण जलाल बुबाना बीजे सोरठरी बात, सैनी बीजानंद उमादेव भटियाणी, पन्ना वीरमदे नागजी नागमती। देखो आपको बताना है ये आदि क्या है, ये सभी है क्या। मैं आपको बता देता हूँ, ये क्वेश्चन दूसरी बार आ चुका है। आप सोच रहे होंगे कि सर बार बार क्वेश्चन ला रहे हैं, कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो मैं बार बार लाना चाहता हूँ कि आपको आसानी से याद हो जाए। चलो फिर भी बताओ। ऑप्शन ए है यहाँ पर शौर्य प्रधान कथाएं, ऑप्शन बी है राजस्थानी प्रेम प्रधान लोक कथाएं, ऑप्शन सी है त्रिया चरित्र की कथाएं और ऑप्शन डी है लोक देवी देवताओं की गाथाएं। चार ऑप्शन है और चारों में से कोई एक इसका करेक्ट आंसर। बिल्कुल स्वागत है। चलो जल्दी से बताओ, ये हो चुका है क्वेश्चन, फिर भी आप बता दीजिएगा क्या होगा करेक्ट आंसर इसका। बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है। शेयर करते रहे, शेयर रुकना नहीं चाहिए। चलो बता देते हैं, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी राजस्थानी प्रेम प्रधान लोक कथाएं। देखिएगा जसमा ओडन जलाल बुबाना बीजे सोरठ बात, सैनी बीजानंद उमादेव भटियाणी, पन्ना वीरमदे नागजी नागमती आदि क्या है, राजस्थानी प्रेम प्रधान लोक कथाएं। तो चले बिल्कुल ऑप्शन बी जिन्होंने आंसर दिया बिल्कुल आप काबिल तारीफ है, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है, बिल्कुल बिल्कुल जरूर जरूर जरूर। चलो स्वागत है, स्वागत है, बिल्कुल बिल्कुल। चलो एक प्यारा सा क्वेश्चन आ चुका है आपके स्क्रीन पर, तो जल्दी से इसका करेक्ट आंसर दे दीजिएगा। अगर आपको कहीं पर कंफ्यूजन लगे तो आप बेफिक्र होकर कह दीजिएगा। क्वेश्चन है राजस्थानी नाटकों के जनक एवं निर्देशक कौन थे, ये आपको बताना है। राजस्थानी नाटकों के जनक, देखो नाटक सबसे ज़्यादा पूर्वी क्षेत्र में प्रचलित थे, तो आपको बताना है कि राजस्थानी नाटकों के जनक एवं निर्देशक कौन थे। ऑप्शन ए है स्वर्गीय बाबू माणिक्यलाल डांगी, ऑप्शन बी है कन्हैयालाल पंवार, ऑप्शन सी है मास्टर नैनूराम, ऑप्शन डी है गणपतलाल डांगी। जल्दी से बता दीजिएगा। बिल्कुल बिल्कुल कोई कंफ्यूजन हो तो आप बेफिक्र होकर बता सकते हैं, बिल्कुल, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है, कंफ्यूजन हो सकता है, बिल्कुल बिल्कुल जल्दी बताएं। चलो, राजस्थानी नाटकों के जनक एवं निर्देशक थे आपके कन्हैयालाल पंवार। देखो कन्हैयालाल पंवार जी आपके राजस्थानी नाटकों के जनक एवं निर्देशक थे, बिल्कुल स्वागत है आपका। तो कन्हैयालाल इनका करेक्ट आंसर है, जिन्होंने ऑप्शन बी आंसर दिया, बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो चलते हैं, तो आपके स्क्रीन पर एक प्यारा सा अगला क्वेश्चन आ चुका है और इसका आपको आंसर देना है, बिल्कुल बिल्कुल। देखिएगा क्वेश्चन है, नींबू कसुम्बो रीडमल मदकर एक थम्बियो महल कोचबियो राणो बीजा सोरठ आदि क्या है। अच्छा क्वेश्चन है कि नींबू कसुम्बो रीडमल मदकर एक थम्बियो महल कोचबियो राणो बीजा सोरठ आदि क्या है। ऑप्शन है लोकनाट्य है या लोक नृत्य है या लोकगीत है या विभिन्न संस्कार। सोलह संस्कार होते हैं, तो उनमें से बताना है कि क्या ये संस्कार है, क्या ये गीत है, क्या नृत्य है या नाट्य। चलो बताओ जल्दी से जल्दी। ये भी क्वेश्चन हो चुका है शायद, अभी पंद्रह सौ क्वेश्चन चलेंगे, उसके बाद हम महत्वपूर्ण सीरीज लेंगे। आज आपको काफ़ी अच्छे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, क्योंकि कुछ हमने राजनीतिक के भी हमने क्वेश्चन लिए इस बार, पॉलिटिक के भी, तो वो भी आपको देखने को मिलेंगे, जिनको हमने इतिहास में शामिल कर दिया। चलो जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी, बिल्कुल धमाकेदार सीरीज होने वाली है। देखो करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन सी, यहाँ पर लोकगीत है ना, ये सारे लोकगीत है, बिल्कुल बिल्कुल ऑप्शन सी आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल आपका जवाब सही है, बिल्कुल स्वागत है आपका, स्वागत है। स्वागत की इस कड़ी में हम आगे चलते हैं। चलो अगले क्वेश्चन की ओर हम पधार चुके हैं, तो पधारिए, आपका भी स्वागत है, आंसर दे दीजिएगा। पारसी रंगमंच के सी गणपत लाल डांगी, ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। देखो पारसी रंगमंच के बारे में आपको बताना है, तो जल्दी से करेक्ट आंसर बता दीजिएगा जल्दी। बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका, स्वागत है। चलो बता देते हैं, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। देखो सभी यहाँ पर सही है। ये देखो स्वर्गीय बाबू माणिक्यलाल डांगी भी पारसी रंगमंच से थे, कन्हैयालाल पंवार भी थे और गणपत लाल डांगी भी थे। तो यहाँ पर option option D correct answer होगा और ऊपर वाले सभी यहाँ पर करेक्ट है। बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो चलो बिल्कुल ऑप्शन फोर जो आंसर दे रहे हैं बिल्कुल आपका जवाब लाजवाब है, बिल्कुल सही है। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जो हमने शुरुआत के अंदर लगभग तीन क्लासें ली थी और तीन चार क्लासें ली थी, उनमें से एक जो एग्जाम हुआ था डिप्टी कमांडेंट, उसके अंदर लगभग हमें पंद्रह से सोलह क्वेश्चन देखने को मिले। आप देख सकते हैं हमने पेपर का विश्लेषण भी कर रखा है। बिल्कुल बिल्कुल चलो क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपको सुमेलित करना है यहाँ पर। देखो एक तरफ दे रखी है गायन और एक तरफ दे रखा आपके शैली है ना।
जल्दी बताओ, सुमेलित कीजिए। एक गायन प्रवर्तक और शैलियाँ दे रखी है। ऑप्शन ए है यहाँ पर गौरवाणी, और सामने दे रखा है श्रीचंद नौहार है, या ब्रजनंद डागर है, या तानसेन है, या सम्मोहन सिंह है। ये खंडारवाणी, इसके भी चार ऑप्शन दे रखे हैं। डागुरवाणी, इसके भी चार ऑप्शन है, और नौरवाणी। अच्छा क्वेश्चन है, इसलिए थोड़ा टाइम आपको दे देते हैं, जल्दी से बता दीजिएगा, ज़्यादा टाइम आपको नहीं देंगे। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि कुछ कमेंट आ जाते हैं कि सर आप जल्दी नहीं बताते हैं, तो इस वजह से हमें क्लास जल्दी लेनी, थोड़ा जल्दी बताना पड़ता है। बिल्कुल बिल्कुल, आपके सुझाव हाजिर है। क्लास कैसी लग रही है? बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी बताओ, जल्दी आंसर आने चाहिए। जितने भी आप देख रहे हैं, एक तो ये कंजूसाई ना करें, देख तो आप देखते ज़्यादा है परंतु आंसर कमेंट बिल्कुल कम आते हैं, तो ये कंजूसाई नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आप कमेंट करते हैं तो आपको भी साथ में याद होता है। बिल्कुल बिल्कुल, चलो ऑप्शन है इसका करेक्ट आंसर है। देखिएगा, देखो यहाँ पर गायन प्रवर्तक और शैलियाँ दे रखी है, तो देखिएगा जो प्रवर्तक कौन है और गायन शैली, गायन शैलियाँ है, देखो गौरवाणी, तो गौरवाणी के प्रवर्तक आपके तानसेन है ना, गौरवाणी के प्रवर्तक तानसेन है। और यहाँ पर देखा बी देखिएगा खंडारवाणी, तो खंडारवाणी के सम्मोहन सिंह हैं। और डांगुरवाणी, तो डांगुरवाणी के ब्रजनंदन डागर है। और नौहरवाणी के है आपके श्रीचंद नौहार है ना। नौह सपत्या, नौह सपत्या कहाँ है? भरतपुर। बिल्कुल बिल्कुल। चलो दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल बिल्कुल, चलो यार आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन आ चुका है, जल्दी से आंसर बता दीजिएगा। अलवर का रसखान कहा जाता है? अच्छा क्वेश्चन है, पूछा गया है कि अलवर का रसखान किसे कहा जाता है। अच्छा क्वेश्चन है, अलवर का रसखान किसे कहा जाता है? मोहम्मद शाह रंगीले, मोहम्मद शाह रंगीला, तो वो यहाँ पर है मोहम्मद शाह रंगीले। ऑप्शन बी है नवाब वाजिद अली शाह, और ऑप्शन सी है राव अली बख्श, ऑप्शन डी है सम्मोहन सिंह। जल्दी से बता दीजिएगा, प्यारा सा क्वेश्चन है और प्यारा सा आंसर तो आप दे ही सकते हैं, बिल्कुल लाजवाब है, बिल्कुल वेलकम वेलकम, बिल्कुल जोरदार, गुड, बिल्कुल बिल्कुल। चलो बता देते हैं करेक्ट आंसर। बिल्कुल बिल्कुल, ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, राव अली बख्श। देखिएगा राव अली बख्श यहाँ पर करेक्ट आंसर है। अलवर का रस खान राव अली बख्श को कहा जाता है, जिन्होंने ऑप्शन सी आंसर दिया, बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है, बिल्कुल बिल्कुल। चलो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल बिल्कुल, ऑप्शन सी राइट आंसर है यहाँ पर। चलो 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 चलो, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। चलो आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन आ चुका है, देखिएगा मोर नृत्य, अच्छा क्वेश्चन है, मोर नृत्य किस जाति की स्त्रियों द्वारा किया जाता है? आपको बताना है कि जो मोर नृत्य है वो किस जाति द्वारा किया जाता है, ये आपको बताना है। तो ऑप्शन ए देख लीजिएगा यहाँ पर नट, ऑप्शन बी बवाई, ऑप्शन सी यहाँ पर लेगा जाति और ऑप्शन डी मांगलियार है ना। जल्दी बताइएगा क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी बताए।
देखिएगा, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका, स्वागत है, बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर बताए, जल्दी से बताएं। चलो बता देते हैं करेक्ट आंसर क्या होगा इसका। ऑप्शन ए नट जाति द्वारा किया जाता है। मोर नृत्य किस जाति द्वारा किया जाता है? तो ध्यान दीजिएगा, नट जाति के द्वारा मोर नृत्य किया जाता है। चलो अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बिल्कुल बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन आ रहा है, सपेरा नृत्य, ये तो आप बता दोगे कि सपेरा नृत्य किस जाति का है। Option A Nat, option B Kalbelia, option C Bhopa, option D Kanjar. Kanjar, Bhopa, Kalbelia और नट। चलो जल्दी से बता दीजिएगा क्या होगा करेक्ट आंसर, जल्दी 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 बताए दोस्तों क्या होगा करेक्ट आंसर। चलो चलो बता देते हैं करेक्ट आंसर क्या होगा इसका। देखो कालबेलिया ना, सपेरा नृत्य कालबेलिया द्वारा किया जाता है, बिल्कुल बिल्कुल कालबेलिया ना, कालबेलिया करेक्ट आंसर है, कालबेलिया, बिल्कुल बिल्कुल। चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, अगला क्वेश्चन आ चुका है, सुमेलित करना है आपको। अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिएगा, एक तरफ दे रखे हैं नृत्य, एक तरफ दे रखा है क्षेत्र। ऑप्शन ए यहाँ पर देखिए ढोल झांझर नृत्य जालोर डीडवाना चित्तौड़गढ़ डूंगरपुर और बांसवाड़ा, और तहरताली नृत्य जालोर डीडवाना चित्तौड़गढ़ डूंगरपुर बांसवाड़ा, और तुर्रा कलंगी नृत्य जालोर डीडवाना चित्तौड़गढ़ डूंगरपुर बांसवाड़ा, और गरबा नृत्य हो जाएगा आपका जालोर डीडवाना चित्तौड़गढ़ डूंगरपुर बांसवाड़ा। तो देखो चारों को चारों ऑप्शन अच्छे हैं, इंपॉर्टेंट है और आपको इनका मिलान करना है, तो जल्दी से बता दीजिएगा। और बहुत ही खुशी की बात है, 800 क्वेश्चन हमने पूरे कर लिए हैं, 800 क्वेश्चन हो चुके हैं। अब 1500 में से 700 क्वेश्चन बचे हैं जो जल्दी पूरे कर लिए जाएंगे। बिल्कुल जल्दी बताइएगा, बिल्कुल बताएं, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका। चलो बता देते हैं करेक्ट आंसर होगा option C, C answer correct है। यहाँ पर देखिएगा ढोल जाजर नृत्य जालोर का फेमस है। अरे ढोल जालोर, ढोल नृत्य कहाँ का? जालोर का। ढोल जा, जालर नृत्य जालोर का। तेरे ताली, तेरे ताली बजाओ ताली डीडवाना, ठीक है। तुर्रा कलंगी, तुर्रा कलंगी धारी, यहाँ पर तुरंगा तुर्रा कलंगी नृत्य है तो कहाँ का है? चित्तौड़गढ़ का। गरबा नृत्य डूंगरपुर बांसवाड़ा, गरबा नृत्य डूंगरपुर बांसवाड़ा, ये ऑप्शन सी, ऑप्शन सी, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका, बिल्कुल। चले चले अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ये आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, बरगू क्या है? बरगू क्या है? एक तो ऐसे हम वो बरगू नहीं, यहाँ पर ये अलग बरगू है, है ना? बताओ जल्दी बताओ। ऑप्शन ए तत्वाद्य, ऑप्शन बी सुशीर वाद्य, ऑप्शन बी सी ताल वाद्य, ऑप्शन डी गण वाद्य। तो चार वाद्य है और चार में से एक वाद्य यहाँ पर करेक्ट आंसर है बरगू। बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है। हम जल्दी चल रहे हैं, ज़्यादा समय हम वेस्ट नहीं कर रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है आपका। उसके बाद हम एक लंबी सीरीज लेंगे, 1500 क्वेश्चन होने के बाद एक लंबी सीरीज लेंगे जिसमें हम इंपॉर्टेंट राजस्थान जीके के क्वेश्चन करेंगे जो कि हाल ही में एग्जाम में पूछे गए हैं, वो भी लेंगे। बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बिल्कुल चलो ऑप्शन बी होगा सुशीर वाद्य है। बरगू क्या है? एक वाद्य यंत्र है, सुशीर वाद्य यंत्र है, सुशीर वाद्य यंत्र, बिल्कुल बिल्कुल। चलो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। उमराव क्या है? ये भी क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ। उमराव है तो उमराव क्या है? ऑप्शन है यहाँ पर तुर्रा कलंगी लोक नाट्य का एक पत्र। ऑप्शन बी है गीदड़ खेलने के समय गाया जाने वाला लोकगीत। ऑप्शन सी है गरासियों का निवास स्थान। ऑप्शन डी है एक प्रकार का वाद्य। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जल्दी से बता दीजिएगा, कहीं पर कंफ्यूजन हो तो आप बेझिझक बोलते रहे। बिल्कुल स्वागत है, स्वागत है। क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं आपको? इंपॉर्टेंट है, एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, बस शेयर करते रहे। एक ही से निवेदन है कि बस शेयर करते रहे। चलो जल्दी से बता दीजिएगा उमराव क्या है? तो उमराव बता देते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। देखो बी है, गीदड़ नृत्य खेलने यानी गीदड़ खेलने के समय गाया जाने वाला लोकगीत है ना, ऑप्शन बी। ठीक है, तो ये आपका उमराव है ना, गीदड़ खेलने के समय गाया जाने वाला लोकगीत है। बिल्कुल बिल्कुल, स्वागत है, स्वागत है। ऑप्शन बी जिन्होंने आंसर दिया आपका जवाब बिल्कुल करेक्ट है। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अच्छा क्वेश्चन देखो, अमर सिंह राठौड़ रम्मत के प्रमुख पात्र है। आपको बताना है कि अमर सिंह राठौड़ के प्रमुख पात्र कौन कौन से हैं। ऑप्शन ए है नागौर के राजा राठौड़ अमर सिंह है। ऑप्शन बी है बहादुर का साला सूबेदार सलावत खां। ऑप्शन सी है हाड़ौती के हाड़ा राव की कुंवरी हाड़ी रानी। ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। जल्दी बचाओ, जल्दी बताओ, बचाओ नहीं बताओ है ना, बचाना तो आपकी जॉब को है, जल्दी बताओ। अमर सिंह राठौड़ के जो रम्मत के प्रमुख पात्र है वो आपको बताने हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, स्वागत है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, लाजवाब, जबरदस्त, वाह, जय हो जय हो जय हो, ऑप्शन डी जय हो, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर है। अमर सिंह राठौड़ रम्मत के प्रमुख पात्र नागौर के राजा राठौड़ अमर सिंह है, बादशाह शाहजहाँ का साला सूबेदार सलावत खां, हाड़ौती के हाड़ा राव की कुंवरी हाड़ा रानी। चलो चलते हैं, कहते हैं हम राजस्थान की कहानी। तो आ चुके हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जल्दी से आंसर दे दीजिएगा, क्या होगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन क्या है, निम्न में से असंगत युग्म है, तो आपको बताना है। लोकनाट्य और प्रकार दे रखे हैं, तो जल्दी से बताएं। जयदेव चिड़ावा के कलाली ख्याल है, गोवा गोगा चौहान कुचामणी ख्याल, रुक्मणी मंगल कन्हैया ख्याल, स्वतंत्र बावनी रमत। जल्दी से बता दीजिएगा असंगत युग्म।
जल्दी बताओ रे, जल्दी जल्दी। चलो बता देते हैं करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी रुक्मणी मंगल कन्हैया ख्याल, ये यहाँ पर असंगत है, बाकी तीनों राइट है। बिल्कुल बिल्कुल, चलो चलते हैं। बिल्कुल स्वागत है आपका। ऑप्शन थ्री यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा जो कि असंगत युग्म है। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, आपको यहाँ पर सुमेलित करना है। अच्छे क्वेश्चन चल रहे हैं, मान के चलिए आपको एक साथ पंद्रह सौ क्वेश्चन कहीं नहीं मिलेंगे। अगर आप पीडीएफ लेना चाहोगे वो भी आपको दे दी जाएगी, तो उसके लिए आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना पड़ेगा, तो टेलीग्राम भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर ले हुए बाकी आप हमसे ये जो पीडीएफ है वो भी प्राप्त कर सकते हैं। चलो जल्दी से बताइएगा, वाद्य यंत्र दे रखे हैं और प्रकार दे रखे हैं। इकतारा, गन तत् सुशीर अवनत वाद्य, अलगोजा, गन तत् सुशीर अवनत बर्णी, गन तत् सुशीर अवनत मादल, गन तत् सुशीर अवनत। तो चार ऑप्शन है, चारों में से एक करेक्ट आंसर है, तो जल्दी से बता दीजिएगा। क्वेश्चन अच्छे चल रहे हैं, अभी तक पंद्रह क्वेश्चन हुए हैं, पच्चीस क्वेश्चन और करना है अभी, जल्दी। और आपको पूरी क्लास अटेंड करनी है। मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर ये तीस मिनट ही चलेगी, तीस से बत्तीस चल सकती है, उसके बाद ये अपना आप एंड हो जाती है। तो आपको पूरी क्लास को अटेंड करना है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर ले और चैनल का लिंक आपको ऊपर मिल जाएगा, वहाँ जाए और क्लास को पूरी अटेंड करें, क्योंकि महत्वपूर्ण एग्जाम में कोई सा भी क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। अगर हमें ये समय गंवा दिया तो शायद हम बाद में पछतावा करें, तो उससे अच्छा है कि हम एक बार क्वेश्चन देख लें। बिल्कुल, चलो बता देते हैं करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन सी। देखो अ का दो नंबर यानी इकतारा क्या है, तत्वाद्य है, और यहाँ पर अलगोजा सुशीर वाद्य है, और बरणी आपका अवनत वाद्य है, और मांदल आपका गण वाद्य है, मांदल आपका गण वाद्य है, इकतारा आपका तत्वाद्य है। तो चार ऑप्शन थे और चारों मिलान हो चुके हैं। तो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, चलो बता दे दीजिएगा आंसर। क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं, मीडिया पात्र किस ख्याल में विशेष भूमिका निभाता है? तो मीडिया पात्र किस ख्याल में जो विशेष भूमिका अपनी निभाता है, तो उसके बारे में आपको बताना है। देखो चिड़ा, कुचामणि, हैला, कन्हैया, चार ऑप्शन है, बता दीजिएगा, हमें आपके आंसर का इंतजार है। जल्दी जल्दी। और किसी की भी एक और आपसे सुझाव लेना चाहेंगे, अगर आप चाहो तो हम जो पटवारी की तैयारी कर रहे हैं, मैं बता दूं कि अगर आपकी अगर इच्छा हो तो हम इंडिया जीके की भी क्वाइज शुरू कर सकते हैं, साथ में हम चला सकते हैं। अगर आपकी इच्छा हो तो इच्छा पर निर्भर करता है कि आप किसकी क्वाइज लेना चाहोगे। बिल्कुल स्वागत है आपका, बिल्कुल। और साइंस की भी चलाना चाहो तो साइंस की हम एनसीईआरटी जो आपका चैनल दे रखा है NR STUDY NCERT, उस पर शुरू करेंगे। थोड़ी टाइम बाद उस पर भी हम साइंस की क्लास शुरू करेंगे, तो वहाँ पर आपकी साइंस की एमसीक्यू चलेगी और बाकी राजस्थान जीके की भी चल रही है। बिल्कुल आपके सुझाव हाजिर है। अगर आप इंडिया जीके की भी मिक्स में चलाऊंगा, इंडिया जीके की आप चलाना चाहे तो आप कह सकते हैं, बाकी आपकी राजस्थान जीके चल ही रही है। बिल्कुल चलो जल्दी से बता दीजिएगा। ऑप्शन फोर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा कन्हैया। ऑप्शन फोर यहाँ पर कन्हैया करेक्ट आंसर होगा। बिल्कुल बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। तो ये रहा आपके स्क्रीन पर अगले क्वेश्चन, देखिएगा क्वेश्चन है दौसा, लाल सोट, सवाई माधोपुर आदि क्षेत्रों में प्रचलित ख्याल कौन सी है, ये आपको बताना है। देखो दौसा, लाल सोट, सवाई माधोपुर आदि क्षेत्रों में प्रचलित ख्याल आपके को बताना है। ऑप्शन ए हेला, option B Kanhaiya, option C Dapali, option D Ali Bakhsh या अली बख्शी। चलो बताओ जल्दी से। चलो दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको कहना चाहूँगा, अगर आप चाहते हो कि करंट जीके की भी क्लास ले, वो मैं करंट जीके की डेली क्लास ना लेकर एक महीने या लगभग दो सप्ते की एक साथ क्लास ले ली जाए तो कैसा रहेगा? आपके सुझाव हाजिर है। करंट जीके, इंडिया जीके, इन दोनों की मैं क्वाइज करवाना चाहता हूं। अगर आपकी इच्छा हो तो करवाई जाए, वरना आगे पहले हम राजस्थान जीके ले लेते हैं, बाद में हम इंडिया जीके ले लेंगे। जरूर जरूर अपने सुझाव देते रहे। बिल्कुल बिल्कुल हमारा NR STUDY एक परिवार है जिसमें आप सभी परिवार के सदस्य, बिल्कुल आपके सुझाव हाजिर है। चलो ये देखो सभी हेला है ना, दौसा, लाल सोट, सवाई माधोपुर आदि क्षेत्रों में प्रचलित हेला है ना, हेला ख्याल है ना। ऑप्शन ए ये करेक्ट आंसर होगा। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अभी कहने लग जाओगे सर टाइम पास करने लगे, इसलिए जल्दी से हम क्वेश्चन कर लेते हैं। बिल्कुल बिल्कुल देखो जो कहते नहीं है तो क्या हुआ, मन में तो चलता है ना, नहीं सर टाइम पास शुरू करने लगे, नहीं नहीं। चलो क्वेश्चन बता दीजिएगा, पाबू जी के पवाड़ों के गायन में प्रयुक्त लोकवाद्य है तो कौन सा है आपको बताना है। ऑप्शन ए रावण हत्ता, ऑप्शन बी माठ, ऑप्शन सी खंजरी, ऑप्शन डी बपंग। पाबू जी के पवाड़ों के गायन में प्रयुक्त लोकवाद्य यंत्र। चलो जल्दी से बता दीजिएगा करेक्ट आंसर क्या होगा। देखो जहां तक मैंने पढ़ा है इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी होना चाहिए, फिर भी आप ये क्वेश्चन कंफ्यूजन में है तो आप इसका कंफ्यूजन निकाल लीजिएगा, इसको आप चेक कर लीजिएगा। अगर आपको कहीं पर और इनमें से कौन सा ऑप्शन मिलता है तो आप कमेंट करके बता सकते हो। जहां तक लगता है इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी आ रहा है, माठ है ना। बाबूजी के पहाड़ों में गायन में प्रयुक्त लोकवाद्य यंत्र यहाँ पर माठ आ रहा है। बिल्कुल आप इसका कन्फ्यूजन है तो आप बता सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल सुझाव हाजिर है बिल्कुल। चलो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल बिल्कुल चलो अगले क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है तो जल्दी से बता दीजिएगा, नृत्य के साथ तबले और सारंगी का संगम किस वाग में दर्शनीय? अच्छा क्वेश्चन है कि नृत्य के साथ।
तबले बी है चिरा सुहाग, ऑप्शन सी है मीणियों का सुहाग, ऑप्शन डी है खोडिया का सुहाग। जल्दी देखो, नृत्य के साथ तबले और सारंगी का संगम किस सुहाग में दर्शनीय है? जल्दी, बिल्कुल बिल्कुल ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है, चीरा सुहाग है ना, चीरा सुहाग, बिल्कुल बिल्कुल। जो जिन्होंने ऑप्शन बी आंसर दिया बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है, बिल्कुल बिल्कुल, स्वागत है आपका। चलो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। यार आपकी स्क्रीन पर अब आ चुके हैं आपके पॉलिटिक्स से संबंधित क्वेश्चन और अच्छे क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। अब जो क्वेश्चन आपके शुरू हो गए हैं, धमाकेदार क्वेश्चन शुरू हो गए हैं। देखिएगा, राजस्थान के लिए 2 अक्टूबर 1959 एक महत्वपूर्ण तिथि है। 1959 वाक्य में महत्वपूर्ण तिथि है क्योंकि इस दिन क्या हुआ था? ऑप्शन ए भारत राजस्थान में अजमेर मेरवाड़ा मेरवाड़ा को मिलाया गया था। ऑप्शन बी राजस्थान विश्वविद्यालय जयपुर की स्थापना की गई थी, या नागौर जिले में पंचायती राज व्यवस्था को विधिवत प्रारंभ किया गया, या ऑप्शन डी है इंदिरा गांधी नहर के पानी ने राजस्थान में प्रवेश किया था। है ना अच्छा क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को जरूर मिलेंगे। जल्दी बताओ, बिल्कुल बिल्कुल, स्वागत है स्वागत है, आंसर देते रहे। अच्छे क्वेश्चन, जबरदस्त क्वेश्चन शुरू हो चुके हैं, मान के चलो एग्जाम में देखने को मिलेंगे। बिल्कुल स्वागत है स्वागत है। चलो बता देते हैं इसका करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन सी। जिन्होंने ऑप्शन सी आंसर दिया बिल्कुल आपका जवाब सही है। देखिएगा, नागौर जिले में पंचायती राज व्यवस्था को विधिवत प्रारंभ किया गया था 2 अक्टूबर 1959 में। कहाँ पर है? नागौर में। चले, बिल्कुल ऑप्शन सी जिन्होंने आंसर दिया बिल्कुल आपका जवाब करेक्ट है। तो ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, पंचायत समिति को अपनी बैठक कितने समय में बुलानी आवश्यक है? अच्छे क्वेश्चन आ चुके हैं, मैं बता देता हूँ। ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछते हैं, ऐसा नहीं कि खाली राजस्थान की कला संस्कृति आ गई तो जरूरी नहीं, क्वेश्चन हर तरह के आते हैं। तो जल्दी से, प्रत्येक 15 दिन में एक बार, और प्रत्येक माह में एक बार, या प्रत्येक 2 माह में एक बार, या प्रत्येक 3 माह में एक बार, बताओ। पंचायत समिति की बैठक, पंचायत समिति ग्राम स्तर पर होती है ना पंचायत समिति, तो उसके बारे में बताना है आपको। हाँ जल्दी बताओ, चुनाव भी होने वाले हैं, जल्दी बताओ। देखो बता देते हैं हम, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी है ना, पता नहीं हो तो ध्यान रखना, ऑप्शन बी प्रत्येक माह में एक बार बुलाई जाती है पंचायत समिति की बैठक। बिल्कुल बिल्कुल, पंचायत समिति में बनते हैं ना आपके प्रधान वगैरह, बिल्कुल। चलो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर।
स्वागत है, स्वागत है, बिल्कुल बिल्कुल। चलो अगला क्वेश्चन आ चुका है, राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त, राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त या अन्य सूचना आयुक्त अपना त्याग पत्र किसे देते हैं? अच्छा क्वेश्चन कि राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त या अन्य सूचना आयुक्त अपना त्याग पत्र किसे देते हैं? ऑप्शन है राज्यपाल को देवे या राष्ट्रपति, मंत्रिमंडल या मुख्य सचिव। बताओ जल्दी से, जल्दी से बता दीजिएगा क्या होगा करेक्ट आंसर, जल्दी चलो बता देते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, स्वागत है आपका। ऑप्शन ए यहाँ पर राज्यपाल होगा ना, राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त, ध्यान रखना राजस्थान का मुख्य सूचना आयुक्त तथा अन्य सूचना आयुक्त अपना त्याग पत्र राज्यपाल को देता है, ठीक है। राज्यपाल कहाँ बनते हैं? राज्य के अंदर बनते हैं, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल राज्यपाल को देता है, बिल्कुल ऑप्शन ए। राज्यपाल किस अनुच्छेद में है? तो ध्यान देना 153 में, यानी एक सौ तिरपन के अंदर है आपका राज्यपाल, और एक सौ तिरसठ में मुख्यमंत्री है, ये ध्यान देना। आर्टिकल एक सौ तिरपन में आपका राज्यपाल है और मुख्यमंत्री किस में है? एक सौ तिरसठ के अंदर है, और संसद किस में है? 79 में है ना, बिल्कुल बिल्कुल। चलो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। चलो आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन आ चुका है। अगला क्वेश्चन ये रहा, देखिएगा, देश में सूचना का अधिकार, अच्छा क्वेश्चन और मान के चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महत्वपूर्ण। देश में सूचना का अधिकार प्राप्त करने हेतु जन आंदोलन की शुरुआत रमन मैग्सेसे में, रमन मैग्सेसे पुरस्कार विजेता श्रीमती अरुणा राय। ध्यान दीजिएगा, सूचना अधिकार श्रीमती अरुणा राय को रट लीजिएगा। सूचना अधिकार श्रीमती अरुणा राय द्वारा अजमेर किस तिथि को हुआ था? बताओ जल्दी से, जन आंदोलन कब हुआ था भाई? ऑप्शन ए एक अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे, ऑप्शन बी छः अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे, ऑप्शन सी तीन जून उन्नीस सौ पंचानवे, पाँच जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे। जल्दी बताओ, अच्छा क्वेश्चन, प्यारा क्वेश्चन, जल्दी। देखो वो 2005 में शुरुआत हुई थी अजमेर से, वो आपके ब्यावर से थी, ठीक है, चांद गेट से, वो भी क्वेश्चन आगे आ जाएगा। चलो जल्दी बताओ, यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी है ना, छह अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। स्वागत है आपका, बिल्कुल बिल्कुल अच्छे क्वेश्चन चल रहे हैं, धमाकेदार क्वेश्चन चल रहे हैं। ऑप्शन बी, ऑप्शन बी, चलें, चलो चलते हैं। आज की क्लास वाकई में महत्वपूर्ण है दोस्तों, पूरी क्लास दे, देखिएगा, चाहे आपको यूट्यूब पे जाकर देखना पड़े फिर भी आप पूरी देखिएगा। चलो बता दीजिएगा जल्दी, राजस्थान में राज्य सूचना आयोग का गठन किस तिथि को किया गया? अच्छा क्वेश्चन, राजस्थान में राज्य सूचना आयोग का गठन किस तिथि को किया गया बताओ? एक जनवरी 2006, 30 मार्च 2006, 13 अप्रैल 2006, 15 दिसंबर 2005। जल्दी बताओ वरना होगी आपकी जांच, वो भी क्वेश्चन होगी कि कितने आप राइट करते हैं। जल्दी स्वागत है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आपका तो मुंह मुंह मीठा किया जाएगा, बिल्कुल, वाह। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, तेरह अप्रैल 2006, तेरह अप्रैल 2006 को हुआ था ना। बिल्कुल स्वागत है आपका। स्वागत की अगली कड़ी में चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिल्कुल ये रहा आपके स्क्रीन पर एक अच्छा सा क्वेश्चन कि राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त या अन्य सूचना आयुक्तों को कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व पद से हटाया जा सकता है। वापस पढ़ता हूं, राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त या अन्य सूचना आयुक्तों को कार्यकाल की समाप्ति से पूर्व पद से हटाया जा सकता है। ऑप्शन ए है राज्यपाल द्वारा साबित कदाचार या असमर्थता के आधार पर सर्वोच्च सर्वोच्च न्यायालय के निर्देश पर। ऑप्शन बी राज्यपाल द्वारा साबित कदाचार या असमर्थता के आधार पर राज्य के उच्च न्यायालय के कबत ये कदाचार या असमर्थता के आधार पर सर्वोच्च न्यायालय के निर्देश पर राष्ट्रपति द्वारा। या ऑप्शन डी है मंत्रिमंडल के सलाह पर राज्यपाल द्वारा। बताओ जल्दी। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन, चाहे आप आरएस की तैयारी कर रहे हैं, राजस्थान के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है, देखने को मिलेंगे। अगर आपको वाकई में लग रहे हैं कि क्वेश्चन अच्छे हैं तभी आप हमारे वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बस यह है कि जो हम मेहनत कर रहे हैं उसका तो फल मिलना ही चाहिए। तो बस एक ही गुजारिश है, अगर आपको पसंद आ रहा है वीडियो तभी आप शेयर करें। हमारे गुरुजनों ने कहा है कि ज्ञान बांटने से बढ़ता है, तो आप भी आपके ज्ञान को आप आगे बढ़ा सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा इसका। देखो, राज्यपाल द्वारा साबित कदाचार या असमर्थता के आधार पर सर्वोच्च न्यायालय के निर्देश पर हटाया जा सकता है। किस पर? राज्यपाल द्वारा साबित कदाचार या असमर्थता के आधार पर सर्वोच्च न्यायालय के निर्देश पर हटाया जा सकता है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, बिल्कुल। चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चलो आ चुके हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। देखो, राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति कौन करता? अच्छा क्वेश्चन, आज सभी क्वेश्चन टॉप आ रहे हैं, लग रहा है ना? अच्छा क्वेश्चन है तो शेयर करते रहो। राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति, ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी है राज्यपाल, ऑप्शन सी है मुख्य सचिव, ऑप्शन डी है मुख्यमंत्री। जल्दी बताओ। चलो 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 बता देते हैं। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, स्वागत है आपका। ऑप्शन बी राज्यपाल होगा correct answer, option B correct answer होगा। चाहे आप पटवारी की कर रहे हैं, REET की कर रहे हैं, अभी तो पास में आपके कांस्टेबल की है, कांस्टेबल के बाद में पटवारी की है, तो REET की भी है, तो सभी एग्जाम में इंपॉर्टेंट है ही। राज्यपाल होगा करेक्ट आंसर, है ना, राज्यपाल। स्वागत है।
चलो आ चुके हैं हम अगले क्वेश्चन की ओर। सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत अंतिम अपील कहाँ की जा सकती है? अच्छा क्वेश्चन कि सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत अंतिम अपील कहाँ की जा सकती है? ऑप्शन ए राज्य सूचना आयोग में, ऑप्शन बी विभागीय अध्यक्ष को, ऑप्शन सी सर्वोच्च न्यायालय में, ऑप्शन डी मुख्य सचिव को। सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत अंतिम अपील कहाँ की जा सकती है? राज्य सूचना आयोग में, विभागीय अध्यक्ष को, सर्वोच्च न्यायालय में या मुख्य सचिव को? जल्दी, अच्छे क्वेश्चन है, टॉप क्वेश्चन है, जल्दी देखो आंसर आपको बिल्कुल बिल्कुल हम जल्दी आंसर देंगे बिल्कुल। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है, बिल्कुल option A, option A, option A. चलो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो ये लो साहब आपके अगला क्वेश्चन आ चुका है। लोक सूचना अधिकारी, वाह क्या क्वेश्चन है। लोक सूचना अधिकारी को सूचना प्राप्त करने हेतु आवेदन करने के कितने दिन में उसे वांछित सूचना उपलब्ध करानी होती है? अच्छा क्वेश्चन कि लोक सूचना अधिकारी को सूचना प्राप्त करने हेतु आवेदन करने के कितने दिन में उसे वांछित सूचना उपलब्ध करानी होती है? ऑप्शन ए एक माह, ऑप्शन बी तीस माह, ऑप्शन सी पंद्रह दिन, ऑप्शन डी पैंतालीस दिन। दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन की किसी की व्याख्या चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। मैं शुरुआत में व्याख्या भी साथ में करता था, परंतु कुछ कमेंट थे कि सर इससे हमारे क्वेश्चन कम होंगे, तो मैंने व्याख्या बंद कर दी और उसके बाद मैंने क्वेश्चन ज़्यादा थोड़ा लेना शुरू कर दिया, तो इसलिए हम चालीस क्वेश्चन लेते हैं क्लास में, बिल्कुल बिल्कुल, इसलिए मैं व्याख्या नहीं करता हूँ। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है तीस दिन, ऑप्शन बी बी बिल्कुल। स्वागत है, स्वागत है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, अरे वाह जोरदार, बिल्कुल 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 बिल्कुल, स्वागत है स्वागत है। चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, चलो बताओ जल्दी से। मुख्य सूचना आयुक्त को पद से हटाया जा सकता है। मुख्य सूचना आयुक्त को कौन हटा सकता है? ऑप्शन है राज्यपाल द्वारा स्वयं ही या मुख्यमंत्री द्वारा, राज्यपाल द्वारा उच्च न्यायालय के निर्देश पर या राज्यपाल द्वारा उच्चतम न्यायालय के निर्देश पर। बता देता हूँ ये क्वेश्चन आ चुका है अभी, आपने अगर इसको ध्यान से पढ़ा है तो अभी समझ में आ जाएगा। बताओ जल्दी से, जल्दी बताओ। अरे टॉप के क्वेश्चन है सारे। स्वागत है स्वागत है, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। अरे ऑप्शन फोर आंसर है इसका, राज्यपाल द्वारा उच्चतम न्यायालय के निर्देश पर। अभी मैंने बताया था नहीं, पद से कब हटा सकता है, जब सर्वोच्च न्यायालय का क्या होगा, निर्देश होगा। चलो बिल्कुल, चलो चलो चलो, ये रहा आपकी स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन। अरे आ चुका है, ये रहा, चलो जल्दी से बता दीजिएगा।
मारवाड़ी में क्या उतावल घनी है। जल्दी बताओ दोस्तों, राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त का कार्य कार्यालय कहाँ स्थित है आपको बताना है। राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त का कार्यालय स्थित है अजमेर, जयपुर, उदयपुर, कोटा। जल्दी बताओ रे, राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त का कार्यालय कहाँ स्थित है? बिल्कुल बिल्कुल, स्वागत है। अजमेर, जयपुर, उदयपुर, कोटा। अच्छा क्वेश्चन है, टॉप क्वेश्चन है, आपको एक साथ पंद्रह सौ क्वेश्चन कहीं नहीं मिलेंगे। ऐसा नहीं है, अगर आपको व्याख्या चाहिए फिर भी हम व्याख्या भी दे सकते हैं। क्या पता कुछ सोच रहे होंगे कि सर व्याख्या तो करवा नहीं रहे हैं, साथ में थोड़ा एक्सप्लेन भी करना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, परंतु कुछ सुझाव ऐसे भी थे कि नहीं इससे क्वेश्चन कम होंगे तो हमने बंद कर दिया व्याख्या करवाना। बिल्कुल बता देते, correct answer option B Jaipur है। देखो राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त का कार्यालय जयपुर के अंदर है, बिल्कुल जयपुर के अंदर है। हाँ बिल्कुल ऑप्शन बी आंसर दे रहे हैं, आपका जवाब करेक्ट है। स्वागत है, स्वागत है, स्वागत की अगली कड़ी में क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने। राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त का कार्यालय है, सॉरी कार्यकाल है ना, राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त का कार्यकाल कितना है, कहाँ तक रह सकता है, ये आपको बताना है। देखो ऑप्शन है पाँच वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो, और या छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो। पाँच वर्ष आयु की सीमा नहीं है, छः वर्ष आयु की सीमा नहीं। बताओ जल्दी से। राज्यपाल राजस्थान के मुख्य सूचना आयुक्त का कार्य कार्यकाल है। देखिएगा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन है पांच वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु तक जो भी पहले हो। चले लो साहब, आपके अगला क्वेश्चन आ चुका है स्क्रीन पर। ये बिल्कुल बिल्कुल मजा आ रहा है ना क्लास का, मजा आ रहा है तो दूसरों को भी बताओ कि आज की क्लास ऐसी चल रही है जो आपको मजा आ जाएगा। देखो सूचना का अधिकार अधिनियम पूर्ण तक, सूचना का अधिकार अधिनियम पूर्णतः कब लागू हुआ? पहले ऐसा नहीं था कि हम किसी की भी रिपोर्ट निकाल सकते हैं कि नहीं, कि भाई बता भाई तारो कितना खर्च रही हो बताओ। तो आजकल सूचना के अधिकार से हम पता लगा सकते हैं कि सरकार ने कितना पैसा कहाँ खर्च किया है। उसके लिए एक एक पत्र देना पड़ता है, उसके माध्यम से हम पूरी डिटेल लगा सकते हैं। कौन? आम नागरिक। और ये कब लागू हुआ ये आपको बताना है। अरुणा रॉय ने शुरू किया था, मैंने अभी बताया था, रमन मैग्सेसे अवार्ड जीती हुई आपकी अरुणा रॉय है ना। जल्दी बताओ, चार ऑप्शन है, बारह अक्टूबर 2005, एक नवंबर 2005, दो अक्टूबर 2005, छब्बीस जनवरी 2006। बता दो रे।
देखिएगा चांद गेट पर इसकी शुरुआत की गई थी। आपके चांद गेट कहाँ है? ब्यावर का चांद गेट। ब्यावर कहाँ है? अजमेर के अंदर। अजमेर कहाँ है? राजस्थान में। बिल्कुल, तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है 12 अक्टूबर 2005। कौन सा अक्टूबर? 12 अक्टूबर। बिल्कुल बिल्कुल 12 अक्टूबर 2005 इसका करेक्ट आंसर है। चलो चलते हैं दोस्तों। बिल्कुल बिल्कुल ऑप्शन ए आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल आपका जवाब सही है। बिल्कुल बिल्कुल, इन्होंने जन आंदोलन की शुरुआत के माध्यम से इस इस आंदोलन को आगे तक पहुंचाया और आज हम चाहे तो किसी भी नेता की पूरी की पूरी जो बायोडाटा निकाल सकते हैं। बिल्कुल, चलो चले कहाँ? अरे क्वेश्चन सीरीज की ओर, और कहाँ जाओगे? देश में सूचना का अधिकार अधिनियम लागू करने वाला पहला, अरे वाह, राज्य राजस्थान है। ध्यान देना, देश में सूचना का अधिकार अधिनियम लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? राजस्थान है। और राजस्थान में ये अधिनियम पहली बार कब लागू किया गया? चलो बताओ, ओ अधिनियम पहली बार कभी लागू करियो? अरे जल्दी बताओ रे, जल्दी। ऑप्शन ए 1999 में, और यहाँ पर देखिएगा आगे पहला ऑप्शन क्या है? 1999, ऑप्शन बी 2001, ऑप्शन सी 2000 में, ऑप्शन डी 2002। बिल्कुल बिल्कुल, हाँ चलो चलो बताओ जल्दी से। ऑप्शन सी सन 2000 में, 2000 में क्या गया ना, option C, C answer correct है। बिल्कुल बिल्कुल, चले अगले क्वेश्चन की ओर। आपके स्क्रीन पर ये रहा अगला क्वेश्चन, ये लो साहब। बिल्कुल बिल्कुल, स्वागत है। अच्छा क्वेश्चन आ चुका है। थके तो नहीं हो? अरे थकना नहीं है, रुकना नहीं है, आगे बढ़ते रहो। थक गए हो तो चाय पी लो आराम से, चाय नहीं पीते तो नींबू पानी पी लो। राजस्थान में सूचना का अधिकार प्राप्त करने के लिए आंदोलन का प्रारंभ किस स्थान से किया था? चलो चलो ये तो बता दोगे। Option A Chand Gate Beawar, option B Amer, option C Palgaon, option D Ganganagar. जल्दी जल्दी। ऑप्शन ए होगा चांद गेट ब्यावर। अभी मैंने बताया था चांद गेट कहाँ, ब्यावर में, ब्यावर कहाँ, राजस्थान में। तो यहीं से इन्होंने शुरुआत की थी कि चलो चलते हैं आंदोलन की ओर, इस बार हम नेता की पूरी डिटेल निकालेंगे, ये कहाँ कितना रुपए खर्च करते हैं, तो ये हम जान सकते हैं। आगे क्वेश्चन आ चुका अगला, सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत, सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत आवेदन के बाद निर्धारित अवधि में सूचना प्राप्त ना होने या क्या है क्वेश्चन? सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत आवेदन के बाद निर्धारित अवधि में सूचना प्राप्त न होने या सूचना देने की कार्रवाई से असंतुष्ट होने पर ऐसे आदेश के विरुद्ध वरिष्ठ अधिकारी को अपील की जा सकती है। कब, यह आपको बताना है। आदेश की तिथि के 30 दिवस में या आवेदन करने की तिथि से 45 दिवस में या आवेदन तिथि से 60 दिवस में या आवेदन तिथि से 90 दिवस में। मेरा मानना है कि आप इस क्वेश्चन को मन से पढ़ें, आप दो बार पढ़े, क्योंकि आपको भली भांति ऐसे समझ में नहीं आया होगा, मुझे जहाँ तक लगता है आपको पूरा पढ़े फिर इसका आंसर दे।
जल्दी बताओ, टाइम टाइम आप आराम से बताओ। बिल्कुल बिल्कुल, स्वागत है स्वागत है। चलो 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 बता देते हैं, बता देते हैं। ऑप्शन ए होगा इसका करेक्ट आंसर। आदेश की तिथि से तीस दिवस में ना अपील की जा सकती है आपके आदेश की तिथि से तीस दिवस में। ऑप्शन ए जिन्होंने आंसर दिया, बिल्कुल बिल्कुल बधाई के पात्र हैं आप, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है। टॉप टेन में नाम आएगा आपका, देखते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, ये रहा आपके स्क्रीन पर अगला क्वेश्चन, ये रहा। अरे बोर तो नहीं हो रहे हो? ऐसा नहीं कि बोर होने लग जाओ कि नहीं सर बोरिंग कर रहे हैं, नहीं बोरिंग नहीं, ये आपके भविष्य के लिए अच्छा है कि आप क्वेश्चन पढ़ रहे हैं और ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा, सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत किसी कार्यालय में वांछित सूचना प्राप्त करने हेतु आवेदन किसके समक्ष प्रस्तुत करना होता है? सूचना के अधिकार अधिनियम के अंतर्गत किसी कार्यालय से वांछित सूचना प्राप्त करने हेतु आवेदन किसके समक्ष प्रस्तुत करना होता है? ऑप्शन ए है संबंधित कार्यालय अध्यक्ष, या ऑप्शन बी है संबंधित विभाग का मुखिया, ऑप्शन सी है राज्य सूचना आयुक्त, या ऑप्शन डी है कार्यालय का लोक सूचना अधिकारी। दोस्तों चलो एक और बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर कोई चाहता है कि किसी को पॉलिटिकल का कोई टॉपिक पढ़ना है, अच्छा टॉपिक कोई, तो वो भी कभी कभार हम टॉपिक भी पढ़ा दिया करेंगे, क्योंकि मैंने REET की क्लासें भी ले रखी है, आपने देखा होगा PLAYLIST में जाकर देख सकते हैं कि REET की क्लासें लगभग मनोविज्ञान की सारी क्लासें ली है। अगर आपको लगता है कि नहीं आज मेरा तरीका अगर अच्छा है पढ़ाने का, तो आप आराम से बता सकते हैं कि ये टॉपिक हमें पढ़ना है, तो वो मैं टॉपिक डाल दिया करूँगा। बिल्कुल बिल्कुल आप जाकर बता सकते, कमेंट में बता सकते हैं, मैं सभी के कमेंट देखता हूँ, ऐसा नहीं है नहीं देखता हूँ, सभी कमेंट देखता हूँ, उसी से हम डिसाइड करते हैं कि टॉप टेन में किसको लाना है, तो हम बता देते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, कोई सा भी टॉपिक आपको लगे कि नहीं इसके बारे में मुझे पढ़ना है, तो आप देख सकते हैं, PLAYLIST में जाकर देख सकते हैं कि मेरी जो पढ़ाने की जो तकनीक है कि मैं किस प्रकार से पढ़ाता हूँ, तो वहाँ आपको पता चल जाएगा कि जो सर की तकनीक है वो कैसी है, बकवास है या मज़ेदार है। बिल्कुल बिल्कुल मन में सोचते हैं, होता है। चलो जल्दी बताओ, ऑप्शन फोर होगा कार्यालय, कार्यालय का लोक सूचना अधिकारी है ना, कार्यालय का लोक सूचना अधिकारी, बिल्कुल बिल्कुल। चलो चलते हैं, बिल्कुल बिल्कुल। आज के क्वेश्चन आपको कैसे लग रहे हैं, चलो जल्दी से बताओ। क्वेश्चन है, अलवर एवं भिवाड़ी में शहरी क्षेत्र को प्रदूषण मुक्त बनाने हेतु प्रारंभ की गई योजना है। आपको बताना है कि अलवर और भिवाड़ी में शहरी क्षेत्र को प्रदूषण मुक्त बनाने हेतु जो प्रारंभ की गई योजना कौन सी है? लघु एवं मध्यम कस्बों में शहरी आधारभूत ढांचा विकास कार्यक्रम, ऑप्शन बी पिछड़े क्षेत्रों हेतु अनुदान कोष, option C mission Anupam, option D city forest राष्ट्रीय राजधानी परियोजना। चार ऑप्शन है, चारों में से एक करेक्ट आंसर है, जल्दी दो।
जल्दी बताओ रे। चलो बता देते हैं, अभी कहोगे कि अभी वापस सर बोलने लग जाएंगे, तो मैं बता देता हूँ। सिटी फॉरेस्ट राष्ट्रीय राजधानी परियोजना है ना, सिटी फॉरेस्ट राष्ट्रीय राजधानी परियोजना करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन फोर। स्वागत है, स्वागत की अगली कड़ी में अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ चुके हैं। ये ला, चलो बताओ जल्दी से, जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय शहरी नवीनीकरण मिशन के क्रियान्वयन में राज्य में प्रथम स्थान प्राप्त किसने किया, किस जिले ने किया? Option A Jaipur, option B पुष्पों की घाटी Pushkar, option C Ajmer, option D जिलों की नगरी उदयपुर। जल्दी बताओ, बिल्कुल बिल्कुल जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। देखो, जवाहरलाल नेहरू राष्ट्रीय शहरी नवीनीकरण मिशन के क्रियान्वयन में राज्य में प्रथम स्थान प्राप्त किया है अजमेर ने। किसने, कौन से मेयर ने? अजमेर ने, अजय राज चौहान अजमेर। चलो चलते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है, लघु एवं योजना SSMT कहाँ लागू की गई? Option A Jaipur Ajmer, option B Pushkar Ajmer, option C Jaipur Udaipur, option D है जयपुर अजमेर एवं पुष्कर के अतिरिक्त राज्य के सभी शहरों में। अब खाली एक क्वेश्चन बताया तो, तो थोड़ा आराम से आंसर दे, एक क्वेश्चन ही बचा है केवल। जल्दी जल्दी आंसर दे दीजिएगा, हमें आपके आंसर का इंतजार है। तरीके में अगर मज़ा आ रहा है कि नहीं, वास्तव में मज़ा आ गया तो शेर तो बनता ही है। चलो ऑप्शन फोर, बिल्कुल बिल्कुल स्वागत है ऑप्शन फोर, जयपुर अजमेर एवं पुष्कर के अतिरिक्त राज्य के सभी शहरों में, है ना। ऑप्शन फोर जिन्होंने आंसर दिया है काबिल तारीफ है, स्वागत है। चलो अगले क्वेश्चन की ओर। आज का आखिरी सवाल आपके स्क्रीन पर आ चुका है। राज्य में ग्रामीण क्षेत्रों में विकास एवं रोजगार सृजन तथा सामुदायिक परिसंपत्तियों के निर्माण एवं रखरखाव में आमजन की भागीदारी सुनिश्चित करने के उद्देश्य से वर्ष 2004-5 में प्रारंभ की गई योजना कौन सी है? क्वेश्चन वापस पढ़ लेना। ऑप्शन ए ग्रामीण स्वच्छता कार्यक्रम, ऑप्शन बी दीनदयाल उपाध्याय आदर्श ग्राम योजना, ऑप्शन सी गांधी ग्राम योजना, ऑप्शन डी गुरु गोलव गोलवलकर जन भागीदारी विकास योजना। जल्दी बताओ, चार ऑप्शन है, चारों में से आराम से क्वेश्चन पढ़ लो आप। चलो बता देते हैं, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी गुरु गोलवलकर जन भागीदारी विकास योजना करेक्ट आंसर है। इसी के साथ आज के क्वेश्चन पूरे हो चुके हैं। ऑप्शन फोर करेक्ट आंसर है, जिन्होंने ऑप्शन फोर आंसर दिया बिल्कुल आप बधाई के पात्र हैं। वेलकम वेलकम, स्वागत है। चलो चलो जी, अब थोड़ी कुछ बात कर लेते हैं। तो पहले तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, और आज के आपको क्लास कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। एक तो कंजूस ही बहुत करते हैं, शेयर करते नहीं हो आप। जो शेयर करेगा, जितना ज़्यादा शेयर करेगा उसका मैं अलग से नाम लूँगा जिन्होंने शेयर किया है, जिन्होंने सपोर्ट किया है। आप सपोर्ट करें और पेज को फॉलो करें, टेलीग्राम से भी जुड़ सकते हैं और चैनल को तो आपको सब्सक्राइब करना है ही, दोनों चैनल आपको मिल जाएंगे, तो प्लीज़ कर दीजिएगा। अगर आपको किसी टॉपिक को पढ़ना है तो वो भी आप बता सकते हैं कि ये टॉपिक हमारा थोड़ा अच्छा नहीं है, तो आप बता सकते हैं। अगर आप ये देखना चाहते हैं कि मैं कैसा पढ़ाता हूँ तो आप REET की क्लासें मैंने ले रखी है, तो PLAYLIST में जाइएगा, PSYCHOLOGY मनोविज्ञान की क्लासें आप देख ले कि मैं किस अंदाज से पढ़ाता हूँ, किस तरह पढ़ाता हूँ। आपको पसंद आता है तो आप आराम से क्लास देख सकते हैं, क्योंकि अक्सर तरीका देखा जाता है कि टीचर कैसे पढ़ाता है, यह मायने नहीं रखता है कि वो किस प्रकार पढ़ाए, वो पढ़ाता कैसे है वो वहाँ पर मायना रखता है। बिल्कुल बिल्कुल हमारे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।